हालो गुडीमनिंग एवरीवन कैसे हैं आप उमीद करती हूँ रब की दुआ से सब ठीक होंगे आपको जैसे पता है कि बच्चों को वाम्स बहुत जादा हो जाते हैं पुर्मी बोलते हैं जिसको हम वाम्स पेट के कीरे तो वो बच्चों को बढ़ों को सबको फाइदे मन है पर बच्चों में यह जादा होती है तकलीफों मीठा खा लेते हैं चॉकलेट्स खा लेते हैं तो इसको एंटी वामिंग तो हम देते ही देते हैं सिक्स मॉंस में और मैं तो एडवाइस करूंगी कि बड़े लोग भी जो है आप एक रूटीन बढ़ा दीजिए कि डिसेंब इवेल हमारे जो पेट में तकलीफ होना जादा पेट की शिकायते जिनको रहती है वो स्टामक वाम्स की वज़े से भी हो सकती है इसके लिए जो बेटर डॉक्टर्स होते हैं वो लोग एंटी वामिंग पहले देते हैं उसके बाद मेडिसन स्टार्ट करते किसी भी चीज के हिंग दबी में हिंग का पाउडर और गुर जैगरी इन दोनों को आप मिक्स कर लीजे थोड़ा सा वाम करेंगे तो दोनों अच्छी तरह से पिघल जाएंगे पेस्ट बन जाएंगे उसके चोटी-चोटी सी गोलियां आप बना के रखिए और बच्चों को खिलाते रहिए डेली का आप उनको एक-दो गोली भी खिलाएंगे ना तो उनके पेट से कीडे भी मर जाएंगे और उनको वो मीथे की टेस्ट में गुर की टेस्ट में उनको पता भी नी चलेगा उनके हो पेट की छोटी-मोटी शिकायते सारी दूर हो जाएंगी इवेन वाम्स भी निकलने लगेंगे और वाम्स की शिकायत भी दूर हो जाएगी तो हिंग और गुर और उसकी छोटी छोटी गोलिया छोटे चोटे बच्चों के लिए है ना सही उपाय एकदम बड़े भी खा सकते पर बड़े इतने बड़े शरीर में इफेक्ट भी तो होन है तो सट्टल रहते है तो जो भी इंसान ये चीज को फेस कर रहा है वाम्स की चीज को तो आप उसको एंटी वामिंग जरूर करिए एवरी सिक्स मांच यू शूड है वन टाबले इन नाइट स्लिपिंग टाइम में यू सी दा माजिक ऑफ ताबलेट वो मेडिकल शॉप मे आपको दे देगा बाकी बच्चों के लिए इस वेरी सिफ कि आप उनको हीम और गुर की गोली खिलाइए वो माजेस देखाएंगे और उनकी तकलीफे भी दूर हो जाएंगी थैंक यू